Hello class fifth, subject Hindi, and today I will teach you lesson number two and which is Nanku. Lesson number two आपका है ननकू। इसमें क्या होता है, मैं इसकी स्टोरी आपको बता देती हूँ और इस लेसन को आपने सेल्फ रीडिंग ज़रूर करनी है। ओके, एक बार एक मछुआरा होता है जिसका नाम ननकू होता है, ठीक है। ननकू अपनी पत्नी के साथ समुद्र तट पे एक बस्ती में रहता है और उनका जीविका का यानी कि वो अपना पेट किससे भरते हैं, समुद्र से मछलियाँ पकड़ के और बाजार में बेचते हैं, इससे वो अपनी आजीविका चलाते हैं। एक दिन ननकू समुद्र में गया था मछलियाँ पकड़ने के लिए, उसने जाल बिछा दिया, लेकिन उस दिन कोई भी मछली उसके जाल में नहीं फंसी। बेचारा बहुत परेशान हो गया। वो बार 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 कोशिश करता रहा जाल बिछा के, लेकिन कोई भी मछली उसके जाल में उस दिन नहीं आई। अब शाम हो गई, ऐसा करते करते पश्चिम की दिशा में सूरज भी डूबने लग गया था। तो एक बार उसने सोचा चलो लास्ट बार और ट्राई कर लेते हैं। तो उसने एक अंत बार ईश्वर को, भगवान को याद किया और जाल फेंका, ठीक है। लेकिन उसकी जाल में उसको प्रतीत हुआ, ऐसा लगा कि मेरे जाल में ना मछली फंस गई अब की बार। लेकिन जैसे उसने जल्दी जल्दी से जाल बाहर खींचा तो उसके जाल में मछली नहीं थी, उसके जाल में एक खाली बोतल, एक डिब्बा और एक सीपी फंसे हुए थे। अब यह देखकर वो बेचारा और परेशान हो गया। तो उसने बोतल और डिब्बे को तो वहीं पे फेंक दिया और जो सीपी थी वो उसको लेके चला गया। समुद्र में मिलती है सीपी, ठीक है, वो अपने घर लेके चला गया उसको। घर पे जाके उसने अपनी पत्नी को वो सीपी दिखाई और वहीं पे रख दी और खाना खाकर दोनों सो गए। अब रात को एकदम से मौसम ख़राब हो गया और जो समुद्र की जो लहरों की जो किटा चट्टानी थी, जो समुद्र की जो लहरें थी वो चट्टानों से टकराने की आवाज़ काफ़ी बहुत तेज़ सुनाई दे रही थी। लेकिन उसी आवाज़ के बीच में एक कोई अलग सी आवाज़ आई उनकी घर पे। तो इससे ननकू की जो पत्नी थी उसकी आँख खुल गई और उसने देखा उनकी झोपड़ी में एक धीमा धीमा सा ना प्रकाश आया हुआ है और एक मधुर संगीत सुनाई दिया उसको। तो उसकी पत्नी डर गई और उसने अपनी झोपड़ी के चारों ओर देखा कि ये क्या हो रहा है। तो उसने देखा जो प्रकाश था और जो आवाज़ थी वो सीपी में से आ रहे थे दोनों, और सीपी का जो मुंह था वो खुला हुआ था। अब वह ननकू को जगाने की सोच ही रही थी कि उसने क्या देखा, एक छोटे से कद का आदमी उनकी झोपड़ी में आया और मोती की ओर बढ़ने लग गया। लेकिन जैसे ही उसने हाथ बढ़ाया सीपी की तरफ, सीपी का मुंह बंद हो गया और मोती उस आदमी के हाथ में नहीं लगा। तो चारों ओर जैसे ही सीपी का मुंह बंद हुआ तो चारों ओर दोबारा से अंधेरा हो गया। अब ननकू की पत्नी को लगा कि जैसे कोई झोपड़ी से ना बाहर गया है एकदम से, तो उसने जल्दी से उठे वो और दीपक उसने जला दिया एकदम से।
तो देखा सीपी तो वैसे के वैसे रखी थी और अब आदमी वहाँ पे नहीं था। तो उसने ननकू को जगाया और इस सारी घटना के बारे में बताया। अब ये बातें सुन के ननकू को भी हैरानी हुई, आश्चर्य हुआ, लेकिन उसने सोचा कि शायद उसकी पत्नी ने कोई सपना देखा है और दोनों फिर से सो गए। जब सुबह हुई और ननकू दोबारा से समुद्र जाने के लिए तैयार हो रहा था तो वहीं छोटे कद का आदमी एक बार फिर से आया और ननकू को कहने लग गया कि भाई जो आपके पास सीपी है वो मुझे बेच दो, उसके बदले में मैं तुम्हें बहुत सारा धन दे दूँगा। तो ननकू कुछ कहता इससे पहले ही उसके कानों में एक आवाज़ आई, क्या कि ननकू भाई सीपी को मत बेचो, मैं तुम्हारा जीवन भर कृतज्ञ रहूँगा। तो यह आवाज़ सुनकर ननकू ने आदमी से कहा कि भाई मैं सीपी नहीं बेचना चाहता। तो जैसे ही ननकू ने मना किया, आदमी ने उसको पीटना शुरू कर दिया। अब ननकू चीखने चिल्लाने लग गया और उसकी आवाज़ सुनकर वहाँ पे पड़ोसी आ गए, उसके पड़ोसी आ गए और जिन पड़ोसियों को आता देखकर वो जो छोटे कद का आदमी था वो वहाँ से भाग गया। और पिटाई के कारण अब ननकू जो था वो समुद्र पर नहीं जा पाया, वो घर पे ही रुक गया, ठीक है। अब धीरे धीरे रात हो गई, फिर ननकू और उसकी पत्नी अपनी झोपड़ी में फिर से हल्का सा प्रकाश दिखाई दिया उनको। सीपी का मुँह खुला और मोती निकल के सीपी में से और ननकू के हाथ में चला गया। जैसे ही ननकू के हाथ में मोती आया, उसका जो सारा दर्द था वो खत्म हो गया। अब ये देखकर ननकू और उसकी पत्नी को बहुत हैरानी हुई कि ऐसे कैसे हो गया। अब ननकू ने मोती से पूछा कि भाई तुम कौन हो? तो मोती ने बताया कि मैं परीलोक की रानी का जो मुकुट होता है उसका मोती हूँ। और एक दिन जब रानी बादलों से नीचे झांक रही थी तो मैं समुद्र में सीपी के अंदर आ गिर गया, आके गिर गया था और मैं प्रतीक्षा कर रहा था इस चीज़ की कोई कोई एक भला आदमी आए और मुझे समुद्र से निकाल ले और तभी तुमने मुझे निकाल लिया। ये सारी बातें किसने कही? मोती ने कही। और फिर ननकू ने पूछा कि वह आदमी कौन था जो तुम्हें बार बार ले जाने का प्रयास कर रहा था? तो मोती ने बताया कि वह आदमी बोनों का सरदार था और वो बोने जो थे अपनी शक्ति बढ़ाने के लिए मुझे पाना चाहते हैं। अब ऐसा तो कभी, अब उसने कहा ननकू ने कि ऐसा तो कभी भी नहीं होना चाहिए। उसने मोती से पूछा कि क्या तुम दोबारा से मुकुट पे नहीं जा सकते, रानी के मुकुट पे? तो मोती ने कहा कि हाँ ज़रूर जा सकता हूँ, किंतु अगर तुम मुझे आकाश में उछाल दो तो मैं रानी के मुकुट में लग सकता हूँ। अब मोती की बात सुनकर ननकू और उसकी पत्नी जो थे झोपड़ी से बाहर आ गए और आके उन्होंने देखा आकाश में तारे चमक रहे थे और एकाएक एकदम से क्या हुआ, एक आसमान में से एक मुकुट चमकता हुआ आया और ननकू ने मोती को अपनी हथेली पे रखा और ऊपर उछाल दिया। अब मोती उछालते ही कहाँ चला गया, मुकुट के, मुकुट में जाके लग गया। मुकुट एक बार मोती के लगते ही जोर से चमका और फिर वहाँ से गायब हो गया।
अब ननकू और उसकी पत्नी आकाश की ओर देखते रहे और ऐसा करने पर उनको बहुत संतोष मिला और उनके चेहरे पे मुस्कान आ गई, ठीक है। अब थोड़ी देर के बाद जब वे अपनी झोपड़ी में आए तो उन्होंने देखा कि झोपड़ी में चारों ओर सोने के सिक्के बिखरे हुए हैं। दोनों ये सब देख के बहुत खुशी हुई दोनों को और उन्होंने ईश्वर को, भगवान को धन्यवाद किया और खुशी से रहने लग गए। तो जो ये इस कहानी से आपको क्या शिक्षा मिली कि हमें ईमानदार रहना चाहिए। अब ननकू को भी लालच आ सकता था, वो भी उस मोती को बेच करके बहुत सारा धन प्राप्त कर सकता था, है ना? लेकिन उसने ऐसा नहीं किया, उसने ईमानदारी दिखाई और ईमानदारी का फल उसको क्या मिला? बहुत सारे सोने के सिक्के मिले जिससे वो अपनी ज़िंदगी आराम से बिता सकता था, है ना? तो जब हम ईमानदारी दिखाते हैं तो उसका फल भगवान हमें ज़रूर देते हैं। ओके, सेल्फ रीडिंग लगाएंगे लेसन की दोबारा से। अब नीचे आपके शब्दार्थ दे रखे हैं जो आपको कॉपी में करने के साथ साथ लर्न भी करने हैं। ओके, अभी आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहे हैं आपके लिखित प्रश्न, जो आपका क्वेश्चन है उसके आंसर्स, फाइव क्वेश्चन हैं आपके, उन फाइव के आंसर्स हैं यहाँ पे, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या है? पहली रात ननकू की पत्नी ने सीपी से धीमे धीमे प्रकाश को आते देखा। सेकंड क्वेश्चन का आंसर आप लिखेंगे, ननकू ने मोती की आवाज़ सुनकर बोने आदमी को मोती नहीं बेचा। थर्ड क्वेश्चन का आंसर है, ननकू व उसकी पत्नी हैरान थे क्योंकि मोती का स्पर्श पाते ही ननकू का दर्द ठीक हो गया। फोर्थ का आंसर है, मोती परीलोक की रानी के मुकुट से समुद्र में गिरा था। फिफ्थ का आंसर आप लिखेंगे, ननकू ने मोती की बात सुनकर उसे आकाश में उछाल दिया जिससे मोती वापस मुकुट में लग गया। फाइन। अभी नेक्स्ट अभी आपको दिखाई दे रहे हैं आपके बहुविकल्पीय प्रश्न, जो रिक्त स्थान भरने हैं वो, और गद्यांश को पढ़कर सही उत्तर पर निशान लगाए, इन तीनों के आंसर्स हैं, ठीक है। तो बहुविकल्पीय प्रश्न के आप आंसर लिखेंगे, वन में आएगा वन, सेकंड में सेकंड आएगा, थर्ड में टू, फोर्थ में वन, फिफ्थ में टू।
नेक्स्ट है आपका रिक्त स्थान भरने हैं आपने। फर्स्ट ब्लैंक्स में आपके फर्स्ट वाले क्वेश्चन में दो ब्लैंक्स दे रखे हैं, तो उसके फर्स्ट में लिखेंगे समुद्र तट और फर्स्ट के सेकंड ब्लैंक्स में लिखेंगे बस्ती। सेकंड का आंसर आएगा पश्चिम, थर्ड is Deepak, fourth Moti, fifth पे आएगा मुकुट और सिक्स्थ में भी दो ब्लैंक्स हैं आपके, फर्स्ट में संतोष और सेकंड में मुस्कान। गद्यांश को पढ़कर जो आंसर लगाने हैं वो वाला क्वेश्चन करेंगे। फर्स्ट में आएगा फर्स्ट, सेकंड में भी फर्स्ट, थर्ड में सेकंड और फोर्थ में टू। ओके, यहाँ पे आपके भाषा ज्ञान के तीनों प्रश्नों के उत्तर हैं, ठीक है। तो उसका फर्स्ट का आंसर हम लिखेंगे, भाषा ज्ञान के फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर। उसके फर्स्ट में आएगा ननकू, सेकंड में ननकू की पत्नी ने, थर्ड में आएगा मोती और फोर्थ में आएगा ननकू और उसकी पत्नी। अब आपके समानार्थी शब्द लिखने आपने, तो उसके फर्स्ट में आ जाएगा भारिया, ऊपर से नीचे ऐसे लिखेंगे हम, एक तरफ के पहले कंप्लीट करेंगे, ठीक है। उसके बाद भारिया के नीचे वाला लिखेंगे आप दिया, उसके बाद थर्ड पे आएगा रात्रि। अब आपके लेफ्ट साइड में करेंगे आप कंप्लीट तीनों को। फोर्थ में आएगा मेघ, फिफ्थ में आएगा भगवान, सॉरी ये राइट साइड वाले हैं, ठीक है, और सिक्स्थ में आएगा आसमान। आगे आपको वाक्यों में प्रयोग करना है, तो उसके फर्स्ट में आप लिखेंगे मोती आसमान से सीधा सीपी में आ गिरा। सेकंड का लगाएंगे सूर्य हमें प्रकाश देता है। थर्ड का लिखेंगे आप हमें हमेशा ईमानदार रहना चाहिए। फोर्थ में लिखेंगे हमें मुसीबत में संतोष से काम लेना चाहिए। संतोष मतलब धैर्य से काम लेना चाहिए, ठीक है। तो ये आपका एक्सरसाइज अभ्यास कार्य था ये आपका, जिस, जिसको आपने कॉपी में और बुक में दोनों में कंप्लीट करना है और साथ में इसको लर्न भी करना है। ओके।